Hey guys, welcome to my new video. आज का इस वीडियो में मैं इस फोटो को step by step outline draw करके आपको दिखाऊंगा। सो आप इस वीडियो को प्लीज़ एंड तक ज़रूर देखिए। और मैं आउटलाइन को gridmethod का यूज़ करके ही बनाऊंगा। सो आपको एक ऐप चाहिए आर्टिस्ट ग्रिड, वो आपको गूगल प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, आप डाउनलोड कर सकते हो। उससे आप जो पिक्चर के ऊपर ग्रिड बना सकते हो आपका हिसाब से, जैसे आप ड्रॉ करोगे उसके हिसाब से ही आप ग्रिड बना सकते हो। और मैं कौन सा पेपर यूज़ करूँगा वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, सो आप एंड तक ज़रूर देखिए। मैं आइवरी पेपर टू टेन जैसे ए फोर साइज़ का ही यूज़ करूँगा। और आप देख सकते हो ये बहुत चीप प्राइस का ही है, नाइन्टी सिक्स रुपीज़। वो आपको लोकल मार्केट से भी मिल जाएगा। और मैं जो पेंसिल यूज़ कर रहा हूँ वो है नॉर्मल एच बी पेंसिल। आप आर्ट लाइन का एच बी पेंसिल भी यूज कर सकते हो, क्योंकि आपको आउटलाइन को बहुत हल्का सा ही ड्रॉ करना है। और जो पिक्चर आपको दिख रहा है उसमें बहुत सारा ग्रिड है, वो आप अच्छा से देखिए। सेम वही ग्रिड को मैं पेपर के ऊपर ड्रॉ करूंगा और उसके बाद मैं आउटलाइन को स्टार्ट करूंगा। ग्रिड आपको शायद रेफरेंस पिक्चर में नहीं दिख रहा होगा, सो मैं आपको एक बार दिखा देता हूं और उसका लिंक डिस्क्रिप्शन पर भी है। अभी मैं पेपर का चारों साइड लाइन ड्रॉ कर रहा हूं और उसके बाद फोर सेंटीमीटर गैप रख के एक एक पॉइंट दूंगा और उसको जॉइंट करके कंप्लीट ग्रिड को बनाऊंगा। आप देख सकते हो कि मैं लाइन के ऊपर फोर सेंटीमीटर गैप रख के एक एक पॉइंट दे रहा हूँ। सेम मैं ऐसे करके चारों साइड लाइन के ऊपर फोर सेंटीमीटर गैप रख के एक एक पॉइंट दूंगा और उसको जॉइंट करके कंप्लीट ग्रिड को बनाऊंगा। अभी मैं सिर्फ उसको जॉइंट कर रहा हूँ, सो आप एंड तक जरूर देखिए। आप देख सकते हो कि मैं पेपर का एक बॉक्स के ऊपर एक मार्क किया, क्योंकि मैं सेम वही बॉक्स से ही पहले स्टार्ट करूंगा। सो आप भी जिस बॉक्स से पहले स्टार्ट करना चाहते हो उसको एक मार्क करो और रेफरेंस फोटो को अच्छा से जूम करके उसको ऑब्जर्व करके ड्रॉ करो। सो मैं अभी जो फेस का ओवरऑल स्ट्रक्चर है उसको ड्रॉ कर रहा हूँ। उसको ड्रॉ करने के बाद मैं आई, नोज, लिप्स उसको ड्रॉ करूँगा। सो आप देखिए, आप रेफरेंस फोटो को अच्छा से देखिए कि जिस बॉक्स में मेरा जिस पार्ट है सेम मैं वही बॉक्स के ऊपर सेम वही पार्ट को ही ड्रॉ कर रहा हूँ पेपर के ऊपर। सो आपको भी थोड़ा बहुत जो ऑब्जर्व करना है कि कौन सा बॉक्स में कौन सा पार्ट है। आप रेफरेंस फोटो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पर है, आप उसको ज़रूर डाउनलोड करो और उसको अच्छा से ऑब्जर्व करके ही ड्रॉ करो। मैं बस आप देख सकते हो कि जैसे जैसे है मैं सेम ऐसे ही ड्रॉ कर रहा हूँ।
सो मैं वीडियो को थोड़ा सा फास्ट कर देता हूँ। मुझे इस आउटलाइन को ड्रॉ करने के लिए 15 से 20 मिनट तक टाइम लगा। सो आप खुद समझ सकते हो कि ये कितना इजी मेथड है। आप रेफरेंस फोटो को थोड़ा ध्यान से देखिए कि मेरा हेयर्स जैसे जैसे हैं सेम मैं ऐसे ही पेपर के ऊपर ड्रॉ कर रहा हूँ और मेरा जिस बॉक्स में है मैं सेम वही बॉक्स वही लाइन के ऊपर ही ड्रॉ कर रहा हूँ। gridmethod से आपको बहुत ऑब्जर्व करने को नहीं पड़ेगा, बट फ्री हैंड से ड्रॉ करोगे तो आपका ऑब्जर्वेशन स्किल बहुत अच्छा होने चाहिए। सो आप gridmethod से बहुत इजीली ड्रॉ कर पाओगे, बट फ्री हैंड से जब आप धीरे धीरे प्रैक्टिस करोगे तो आपका आउटलाइन जो है बेटर हो जाएगा। आप देख सकते हो कि मैं अभी शर्ट को ड्रॉ कर रहा हूँ और शर्ट बहुत इजी है। आई होप कि आप इजीली ड्रॉ कर पाओगे। अभी मैं चश्मा से स्टार्ट कर रहा हूँ। आप देख सकते हो जिस लाइन के ऊपर मेरा चश्मा है रेफरेंस पिक्चर में, मैं सेम वही लाइन के ऊपर ही ड्रॉ कर रहा हूँ। सेम आपको भी देखना है कि कौन सा बॉक्स में आपका कौन सा पार्ट है। और आईब्रो को भी मैं ड्रॉ कर रहा हूँ और आप देख सकते हो कि मैं बार-बार इरेजर का यूज़ करके उसको इरेज कर रहा हूँ, क्योंकि इरेज क्योंकि मुझे आउटलाइन को काफ़ी परफेक्ट बनाना है। सो अगर आपको लग रहा है कि नहीं ये परफेक्ट नहीं है, सो आप उसको इरेज करो और दोबारा ड्रॉ करो, बट आपको आउटलाइन को काफ़ी परफेक्ट बनाना है। अभी मैं आई को ड्रॉ कर रहा हूँ और आई मेरा सेम जिस बॉक्स में है मैं सेम वही बॉक्स में ही ड्रॉ कर रहा हूँ। आपको आउटलाइन को ड्रॉ करना समय थोड़ा पेशेंस रख के ड्रॉ करना है और परफेक्ट बनाना है। इससे आपको जो शेडिंग करना समय कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। सो थोड़ा ध्यान से रेफरेंस पिक्चर को देखिए और उसके हिसाब से ड्रॉ कीजिए। सेम ऐसे करके मैं जो दूसरा आई है सेम उसको भी बनाऊंगा। सो video को प्लीज़ एंड तक ज़रूर देखिए। सो इसलिए मैं थोड़ा सा फास्ट किया हूँ वीडियो को। आई होप कि आप इजीली ड्रॉ कर पाओगे। नोज़ तो आपको दिख रहा है कि कौन सा बॉक्स में है रेफरेंस पिक्चर में, मैं सेम वही बॉक्स में ही ड्रॉ कर रहा हूँ। लिप्स आप देख सकते हो कि मैं कितना स्लोली ड्रॉ कर रहा हूँ। सो आप भी थोड़ा पेशेंस रख के स्लोली स्लोली ड्रॉ कीजिए और काफ़ी परफेक्ट बनाने के लिए कोशिश कीजिए। और रेफरेंस पिक्चर में मेरा जैसा जैसा ही है मैं सेम उससे ही ड्रॉ कर रहा हूँ, बट मैं वीडियो में थोड़ा थोड़ा फास्ट किया हूँ, नहीं तो आप बोर हो जाओगे। सो बट आई होप कि आप इजीली ड्रॉ कर पाओगे।
So guys, आप देख सकते हो कि मेरा जो टोटल आउटलाइन है वो कंप्लीट हो चुका है। और नेक्स्ट जो पार्ट टू वीडियो में मैं उसको कलर पेंसिल से स्टेप बाय स्टेप ड्रॉ करके आपको दिखाऊंगा। तब तक के लिए आप इस आउटलाइन को ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरा इस वीडियो को एक लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। मेरा चैनल पर नया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए और मुझे भी INSTAGRAM पर फॉलो कर सकते हो। मेरा INSTAGRAM आईडी का लिंक डिस्क्रिप्शन पर है, आप ज़रूर चेक कीजिए। So thank you so much for watching, bye.